हेलो एल्लो आज हम भारने जाह हैँ जायकेदारों बहुते जादा टेश्टी चिकल लेकपीस ठीका एक चमच लाल मिर्ची पाउडर, देड़ चमच धनिया पाउडर, नमक साथी साथी आप ले सकते हैं और ये दो मीडियम साइस की प्याज हमने बारिक काट ली है तीन चमच हारा धनिया है, दो टमाटर हमने पीस लिये है ये दही है, और दो चमच लसंद रखका पेश, हम बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको हलका सा मेरिनेट कर लेंगे इसमें मिर्ची डालेंगे, हल्दी पाउडर, नमक, इसमें पूरा नमक भी डालना है, इसमें थोड़ा सा ही डालना है क्योंकि हम इसको अभी मेरिनेट कर रहे हैं, और थोड़ा सा गरम मसाला, गुना हुआ जीरा, और एक अमच लसंद रखका पेश, और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यह देखिए, अच्छी तरह से हमने हाथ से इस पर मसाला लगा लिया, बहुत अच्छी तरह से पूरा सा मसाला, और आप इसको पंदर मिनेट के लिए ऐसी रख लिए, इतने हमारा चिकन मेरिनेट के लिए रखा हुआ है, इतने हम क्या करते हैं, प्यास को ब्राउन कर अब हम प्यास को ब्राउन होने कर इसको फ्राय कर लिए, प्यास हमारी ब्राउन हो गई है, अब हम इसके ऐसे साइट करकर इस तरह से ऐसे दबा के सारी प्यास पर निकाल लिए, अब हम इसी ओयल में हलका सा अपने चिकन को फ्राय कर लिए, तक उसखेंद देए इसको हल्का से ग्राउंड करना हम बस एक मिनर तक हमीची पड़ा रहे नहीं देंगे एक मिनर से ब दास कलती हिए जिकन हमारा हल्का सा फो गया है अब हम itu से निकाल देतो आप अब इसी तेल में गरम मसारा डाल देंगे, तास गरम मसारा डाल देंगे, यह थोड़ा से चेतंड़ जाएगा, फिसके अंदर collecting पेष्ट hè अब इस अंभी विणलेगे डेरेशे और अब इस न से अंटनर बहुजिय्आ देंगे अब इस सब मसाले डाल जेंगे अब इन-स अवब इनसा किझो को भूल लेंगे इसका ओल उपर आने को अब दही के साथ पवनान काया है को इसको आ करेंगे आपने दही के साथ पेश Spence को नड़ सांसर मोल हागा harassment लिए इसको पूरा उल ताप सीन लोग मैं से तेसन पिएस ऊपर दाले के एक दम्यद सेधे पीले मिक़ków नाइब घर्टऽाय और रागर दवारे में लेग करतीуждा अब अब करते हुआ है? कि अब में लेग पीस हमीर को घिपताई ने विस अब जब अनुदन किस्या करेंगे जांट को यह सिले माझन ट्या Sowodum यह देखिए यह प्याज और दही का पेष्ट है जो हमने बनाया था अब हम इसको चिकन में डाली है यह देखिए इसको एक दो मिनट हो गए है अब हम इसको इस तरह से पेष्ट को इस पर डाल देए और इसको हलके हाद से इस तरह इसको चला दिए इसमें हमें पानी नहीं ल काना 15 मिनिट के लिए अब हम इसको ऐसे ही ढखकर रख देंगे रही और प्यास के फोड़ा सा पानी लिए इसको इस तरह से धूर के इसको हम इस तरह चावड तरफ डाल देंगे पहुत ही टेस्टी बना है यह देखिए अच्छी करणा से बन गया, आप हम इस गेस बन कर देंगे और इस पहरा धनी यह डाल देंगे थोड़ा सा और हम निकाल के आपको दिखाते इस पहुत ही टेस्टी मसाला बना है हमारा और यह बहुत ही ज़्यादा टेश्टी लज्जीज लेक्पीस मसाला बना है इसको आप ज़रूर बना कर देखिए यह देखिए बहुत ही टेश्टी लज्जीज हमारे मसाला लेक्पीस बनकर तयार हो गए हैं बहुत थे टेश्टी बने हैं और बहुत अची स्मिन से खुशबू आ रही है बहुत ही मज़े लज्जी बने है है यह आप इसको किसी भी चीज से ख़ा सकते हैं तंदूरी रोटी के साथ रूमाली के साथ या लच्छा परहाटे के साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा, यह हमने वीवर्स की फारमाईश पर बनाया है, हमने यह बहुत ही टेस्टी बने, आप इसको जरूर बनाईए और अगर आपको यह अच्छे लगे तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए अपना ख्याल रखिएगा, फिर में मिनगे एक नहीं जिश के साथ तब तब के लिए, अल्ला हापीस